मित्रों, आज आप लोगों के सामने जो पाठ लेकर आए हैं, वह इंटर के नाइन्थ लेसन नाम जिसका है Stopping By Woods in a Snowy Evening. Robert Frost इसके कंपोज़र हैं। यह एक इंस्पायरिंग पोएम है। इसमें कवि हमको बताना चाहता है कि हम जो प्रॉमिस करते हैं, जो वर्ड्स रखते हैं, अपने वादे को पूरा करने से पहले हमको आराम नहीं करना चाहिए। यही इस पाठ के माध्यम से कवि हम लोगों को बताना चाहता है। और किताबें तो तमाम प्रकार की होती हैं। हम आप लोगों के सामने जो किताब लेकर आए हैं वह बेनेसन प्रकाशन है। और कोई भी हो किताब, एक्सरसाइज करना है तो आप पाठ देखिए। Whose woods are these I think I know. कवि कह रहा है हुज वुड्स are these, ये जंगल किसके हैं। वुड्स माने लकड़ी भी होता है, जंगल भी होता है, क्योंकि वुड माने लकड़ी, वुड्स में जंगल होता है। जैसे वाटर माने पानी, वाटर्स माने समुद्र होते हैं। प्लूरल कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिसका हम प्लूरल बना देते हैं तो उसका अर्थ ही बदल जाता है। जैसे आयरन माने लोहा, आयरन माने जंजीर होता है। तो ऐसे जो है whose woods these are I think I know. कवि कह रहा है कि ये जंगल किसके हैं, मैं सोचता हूँ कि हमें मालूम है। कह रहा है कि हुज वुड्स, हुज माने किसके, वुड्स में जंगल, are these are ये हैं, I think मैं सोचता हूँ, I know कि मैं सोचता हूँ कि जंगल किसके हैं, हमें मालूम है। His house is in the village the his house, उसका घर गांव की ओर है। उसका घर कहाँ है, गांव की ओर है। He will not see me stopping here, he will not see me, वह मुझे नहीं देख पाएगा, स्टॉपिंग रुके हुए, हियर। कवि कह रहा है कि ये जंगल किसके हैं, मैं जानता हूँ, मेरे हिसाब से, मेरी सोच के अनुसार मैं जानता हूँ कि जंगल किसके हैं, और उसका जो घर है वह गांव की ओर है। He will not see me here, he will not see me stopping here, stopping here, वह मुझे यहाँ रुका हुआ नहीं देख पाएगा। To watch his woods fill up with snow.
अपने बर्फ़ से ढके हुए इस जंगल में। तो पूरा अगर हम लेते हैं तो इस तरह हो जाएगा, अपने बर्फ़ से ढके हुए इस जंगल में मुझे रुका हुआ वह नहीं देख पाएगा। अपने बर्फ़ से ढके हुए इस जंगल में मुझे रुका हुआ, अर्थात मेरे रुकने पर जिसका यह जंगल है वह मुझे नहीं देख पाएगा। अगली लाइन देखिए, my little horse. कभी कह रहा है कि जब मैं रुक जाता हूँ तो my little horse, मेरा छोटा घोड़ा मस्ट थिंक it queer, आश्चर्य से सोचेगा, आश्चर्य करेगा या आश्चर्य से सोचेगा। कह रहा है कि जब मैं रुकूँगा तो मेरा जो छोटा घोड़ा है वह यहाँ पर मुझे रुकने पर आश्चर्य करेगा। क्वेर माने होता है आश्चर्य, विचित्र। To stop without a farm house near, यानी पास में फार्म हाउस माने होता है एक आरामगाह जिसको बोल सकते हो, यानी पास में आरामगाह न होने पर, यानी आराम करने के लिए जो घर होते हैं, आरामगाह न होने पर मेरे यहाँ रुकने पर मेरा घोड़ा आश्चर्य करेगा। Between the woods and frozen lake the darkest evening of the year. Darkest evening of the year, the darkest यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री हो गई है। इवनिंग ऑफ the year, वर्ष की सबसे कड़ाके की ठंड, सबसे अंधेरी रात, अंधेरी, the darkest evening of the year, वर्ष की सबसे गहरी काली सायंकाल को इस जमी हुई बर्फ के बीच में, फ्रोजन लेक है तो जमी हुई लेक माने झील होता है, बिटवीन उसमें जंगलों के बीच में, जंगलों के बीच में और जमी हुई झील पर वर्ष की सबसे अंधेरी सायंकाल में, वर्ष की सबसे अंधेरी सायंकाल में इस जमे हुए झील और जंगल के बीच में मेरे पास में को, यानी यहाँ पर कोई फार्म हाउस न होने पर मेरे रुकने पर मेरे घोड़े को आश्चर्य होगा। आगे देखिए, he gives his harness bell a shake. Harness जो लगाम होता है उसमें घंटी लगी होती है, वही कह रहा है। He gives his harness bell a shake, वह लगाम में लगी हुई अपनी घंटी को बजाकर एक संकेत करना चाहता है। To ask if there is some mistake, पूछता है कि क्या कोई गलती हो गई। अपने लगाम में, घोड़े की जो लगाम में घंटी लगी होती है नीचे आप लोगों ने देखा होगा, उसको हिला करके वह पूछता है कि क्या किसी गलती बस यहाँ रुक गए हैं। The only other sound the sweep, केवल एक और आवाज़ निकलती है of the easy wind and downy flake. अब यहाँ पर डाउनी फ्लैग माने होता है बर्फ के जो छोटे छोटे गोले होते हैं, बर्फ के चकते, बर्फ के चकतों नहीं, बर्फ जब गिरता है जमी हुई तो बर्फ गिरते हैं, नहीं बर्फ जमी, बर्फ की वर्षा भी कर सकते हो। तो नर्म बर्फ़ के चकतों के बीच में केवल एक और आवाज़ निकलती, केवल एक आवाज़ निकालती जो बर्फ़ गिरती है उसी की। The woods are lovely, जंगल प्यारे हैं, डार्क एंड डीप, अंधेरा और गहरा है, जंगल प्यारा, अंधेरा और गहरा है। But I have a promise to keep, लेकिन हमने जो वादा किया, but I have a promise to keep, लेकिन हमने जो वादा किया हमें अपने वादे को पूरा करना है। And miles to go before I sleep, और सोने से पहले, मील्स टू गो, मीलों चलना है बिफोर I sleep. यहाँ पर सोने से मतलब है रुकना ही, आराम करना, और आराम करने से पहले हमको मीलों चलना है, आराम करने से पहले हमको मीलों चलना है, अर्थात हमने जो वादा किया है हमें अपने वादे को पूरा करना है। Thank you.